इस वीडियो में कक्षा एट विज्ञान भाग थ्री एनसीईआरटी बुक है और इसका हम जानेंगे चैप्टर नंबर पाँच। कौन सा चैप्टर? चैप्टर नंबर पाँच। चैप्टर का नाम है घर्षण, सॉरी चैप्टर नंबर छः, चैप्टर का नाम है घर्षण के कारण। और इससे पहले वाले सारे चैप्टर, पांचों चैप्टर हम जान चुके हैं। प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप वीडियो देख सकते हैं। सारा question answer इस वीडियो में जानेंगे। एक से लेकर के टोटल ग्यारह प्रश्न है। सभी प्रश्न का उत्तर इसी वीडियो में जानेंगे pdf के साथ। चलिए शुरू करते हैं, आप हमारे साथ बने रहिए। सबसे पहला क्वेश्चन है, कौन सा बल गतिशील गेंद की गति को मंद करता है? उत्तर होगा घर्षण बल गतिशील गेंद की गति को मंद करता है। दूसरा प्रश्न है, घर्षण बल क्या है? उत्तर होगा इसका, जब कोई वस्तु किसी दूसरी वस्तु की सतह पर सरकती है तो वस्तुओं के मिलन स्थल पर एक बल उत्पन्न होता है जो गति का विरोध करता है। इसी बल को घर्षण बल कहते हैं। तीसरा प्रश्न है, स्थैतिक घर्षण तथा सर्पी घर्षण में अंतर बताइए। इसका उत्तर होगा, आ, स्थिर वस्तु जब किसी जब गति करने की स्थिति में आ जाती है तो इस घर्षण को स्थैतिक घर्षण कहते हैं। जब वस्तु किसी सतह पर त्वरित गति से सरकना आरंभ कर देती है तो उस समय दोनों के पृष्ठों के बीच कार्य करने वाले घर्षण को सर्पी घर्षण कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर चार, घर्षण बल की दिशा क्या होती है? उत्तर होगा घर्षण बल की दिशा सदैव गति की विपरीत दिशा में होती है, गति की विपरीत दिशा होती है। पांचवा प्रश्न, लाइक कर दीजिए। देखिए पांच नंबर में बोल रहा है, जब गेंद को समान वेग से फेंकेंगे तो क्यों पक्की समतल सतह पर लंबी दूरी तय करती है? तो इसका उत्तर होगा चूंकि पक्की समतल सतह पर घर्षण बल नहीं के बराबर होता है। दूसरा प्रश्न होता है, कच्ची सड़क पर कम दूरी तय करती है। तो इसका उत्तर होगा चूंकि कच्ची सड़क पर घर्षण बल अधिक रहता है। अगला प्रश्न है, कंकरीली सड़क पर बहुत कम दूरी तय कर पाती है। उत्तर होगा चूंकि कंकरीली सड़क पर बहुत अधिक घर्षण बल रहता है। आगे छठा प्रश्न है, जब एक वस्तु दूसरी वस्तु की सतह पर गति करती है तो कौन सी वस्तु घर्षण प्रदर्शित करेगी? ऑप्शन नंबर अ निचली वस्तु की सतह, ऑप्शन नंबर ब ऊपर गतिशील वस्तु की सतह, ऑप्शन नंबर सौ दोनों वस्तु की सतह। तो इसका उत्तर नंबर अ होगा निचली वस्तु की सतह। चलिए आगे बढ़ते हैं, लाइक कर दीजिए। आपका अगला प्रश्न, अगला प्रश्न जो है, आपका अगला प्रश्न है, आ, आपका अगला प्रश्न है, खिलाड़ी द्वारा जूतों में कांटी का उपयोग क्यों किया जाता है? इसका उत्तर होगा कांटियां जूते को फर्श से पकड़ बनाती है, ये घर्षण बल को बढ़ा देती है। कांटियों द्वारा घर्षण बल को बढ़ा देने के कारण खिलाड़ी संतुलित होकर दौड़ते हैं या किक मारते हैं। कांटी लगे जूते घिसते भी कम हैं तथा खेल के दौरान खिलाड़ी फिसलते नहीं। ये ये ही कारण है जिससे खिलाड़ी कांटीदार जूतों का उपयोग करते हैं।
आपका आठवां प्रश्न, घर्षण हानिकारक है परंतु अनिवार्य है, क्यों? उत्तर होगा घर्षण ऊर्जा का अपव्यय करता है, मतलब खर्च करता है, ऊर्जा को बर्बाद करता है। घर्षण के कारण ही वस्तुएं घिस जाती है, चाहे घर के बर्तन हो या हमारे जूते, घिसकर खराब हो जाते हैं। इस अर्थ में घर्षण हानिकारक है, लेकिन अनिवार्य इसलिए है क्योंकि घर्षण के बिना हम चल ही नहीं सकते, हम लिख भी नहीं सकते, घर्षण के बिना हम खेल भी नहीं सकते। तो घर्षण हानिकारक है परंतु अनिवार्य है। नवा प्रश्न है, धारा रेखीय आकृति से आप क्या समझते हैं? हवाई जहाज की आकृति या नाव या जहाज को विशेष आकृति क्यों प्रदान की जाती है? उत्तर होगा घर्षण केवल जमीन पर ही नहीं, यह पानी और हवा में भी होता है। पानी में तैरते समय व्यक्ति को हाथ और पैर दोनों से जोर लगाकर पानी को काटा जाता है और तैरते हुए आगे बढ़ा जाता है। नाव, जहाज या हवाई जहाज की आकृति मछली की आकृति सी बनाई जाती है, इससे इन्हें पानी या हवा में आगे बढ़ने में आसानी होती है। आगे आपका दस दसवां प्रश्न है, खाली स्थानों को भरिए। अब देखिए, घर्षण वह बल है, घर्षण वह बल है जो गति का डैश करता है, उत्तर होगा विरोध करता है। अगला दूसरा है, चिकनी सतह की अपेक्षा रुखड़ी सतह डैश घर्षण उत्पन्न करता है, तो अधिक घर्षण। अगला प्रश्न है, कैरम बोर्ड पर पाउडर के प्रयोग से घर्षण डैश हो जाता है, उत्तर होगा कम हो जाता है। अगला है, तरल घर्षण को डैश कहते हैं, तो उत्तर होगा कर्षण कहते हैं। यो नंबर में है, हवाई जहाज को आकृति डैश होती है जिससे हवा के कारण घर्षण कम हो जाए, तो उत्तर होगा धारारेखीय होती है हवाई जहाज की आकृति। ग्यारहवां प्रश्न, नीचे दिए गए कथन सत्य है या असत्य? जब किसी गेंद को किक करते हैं तो सदा के लिए लुढ़कती रहती है, असत्य होगा। घर्षण के कारण ऊष्मा ऊर्जा उत्पन्न होता है, सत्य होगा। जब घर्षण करते हैं तो ऊष्मा ऊर्जा उत्पन्न होता है। वस्तु के भार पर घर्षण का मान निर्भर करता है, ये भी सत्य होगा। लास्ट प्रश्न है, स्नेहक के प्रयोग से घर्षण का मान घट जाता है, सत्य। स्नेहक मतलब तेल, जब देखते होइएगा साइकिल मोटरसाइकिल का जब जाम हो जाता है कोई चीज़ तो उसमें हम डाल देते हैं तेल, स्नेहक। तो हमने इस वीडियो में आपको घर्षण के कारण, ये चैप्टर छठा था, इसका सारा प्रश्न उत्तर बताया है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अगली वीडियो देखना चाहते हैं तो। थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में।